अनुपम मना नहीं हो रहा, पर होगा क्या, सवाल तो वहां पर है।
जी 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 जी। नहीं नहीं, त्यागी जी आदरणीय हैं और त्यागी जी ने आपके सवाल के अलावा बिहार सरकार का जितना प्रचार करना था आपके कार्यक्रम के माध्यम से वो तो कर दिया। देखिए, जनगणना का जो सवाल है ये केंद्र का काम है।
हम्म
बिहार में जो हुआ वो सर्वेक्षण था और जनगणना केंद्र को करना है और केंद्र में त्यागी जी की भी पार्टी है, सुधांशु जी की भी पार्टी है।
हम्म हम्म
और सुधांशु जी ने अभी कहा कि हमें और टीडीपी भी है, जी जी।
तो टीडीपी भी है, अभी ज्योत्सना से बात करेंगे।
और सुधांशु जी को मैं बहुत ध्यान से सुन रहा था, उन्होंने कहा कि हमें डॉट्स अभी कनेक्ट नहीं करने चाहिए। अब डॉट्स क्यों नहीं कनेक्ट करने चाहिए? जब तक कि अमित शाह जी खुद आके क्रोनोलॉजी ना बता दें तब तक हम खुद डॉट्स ना कनेक्ट करें।
हम्म
2021 में जो जनगणना होनी थी, जो समझिए स्वतंत्रता के बाद और स्वतंत्रता के पहले भी कभी कोई रुकावट नहीं आया।
हम्म हम्म
2021 में कई चुनाव हुए, कई तरह की चीज़ें इस देश में हुई, लेकिन सिर्फ Census नहीं हुआ।
हम्म
उस Census को जब आप एक टाइमलाइन के साथ 2026 का टाइमलाइन जो निर्धारित है परिसीमन के लिए, उस हिसाब से आप कर रहे हैं, तो नेचुरली डॉट्स भी कनेक्ट करेंगे हम लोग, उसमें क्रोनोलॉजी भी देखेंगे।
हम्म
अब सवाल ये है कि देखिए, जनगणना ही नहीं, भाजपा की जो सरकार है या NDA की जो सरकार है, वो दरअसल ज्ञान विरोधी और तर्क विरोधी होने के कारण सूचना विरोधी भी है और आंकड़े विरोधी भी है।
पर आप वोटों की राजनीति कर रहे हैं, BJP ये आरोप लगा रही है, आप लोगों को बांट रहे हैं।
NDA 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 का अर्थ ही है, सुधीर जी, वही मैं कह रहा हूँ ना, NDA का अर्थ ही है नो डेटा अवेलेबल गवर्नमेंट।
हाँ। हम्म हम्म
अभी से नहीं, आप देखिए 2019 में जब इनके सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन का डेटा आया कि बेरोजगारी ने 45 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है, नवम हाँ नवंबर 2018 में, 19 19 चुनाव से ठीक पहले, हाँ जी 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 जी, मेरा कहने का मतलब कि 19 लोकसभा से ठीक पहले जब आया तो उसको सरकार ने अपनी ही एजेंसी की रिपोर्ट को मानने से इनकार कर दिया चुनाव तक।
नवंबर 2018, 19 में तो बाद में माना उन्होंने, हाँ चुनाव के बाद माना वो डेटा ठीक था। हाँ हम्म हम्म
उसके बाद एनएसओ का डेटा आया, कंजम्पशन डेटा आया, आपको ध्यान में होगा खपत का, जिसमें यह पता चला कि रियल टर्म्स में पहली बार इस देश में नमक और दाल की खपत कम हो गई है 50 साल में, रियल टर्म्स में।
हम्म
मतलब भुखमरी बढ़ रही है, गरीबी बढ़ रही है, इसको सरकार नहीं मान रही थी।
पर जब आप ये आरोप सरकार पर लगाते हैं, आरोप आप पर भी तो देखिए 2010 में, हाँ प्लीज बोलिए, और सबको दूंगा मैं।
मैं एक पॉइंट, आपने बहुत समय दिया सुधीर जी दोनों को, मैं एक एक पॉइंट बस मैं ऐड कर रहा हूँ।
हाँ
मैं जो पॉइंट बताना चाह रहा हूँ, कहना चाह रहा हूँ, वो ये कि देखिए, जहाँ जहाँ आंकड़ों की बात आती है, इस सरकार ने साबित किया है कि ये तथ्य और आंकड़ों के विरोधी हैं। जब अर्थव्यवस्था नीचे गई तो इन्होंने जीडीपी का फॉर्मूला बदल दिया। कोविड के समय कितने श्रमिकों की जान गई वो आंकड़ा इनके पास नहीं है, कितने कोविड वॉरियर्स की जान गई वो आंकड़ा इनके पास नहीं है, कितने ऑक्सीज, ऑक्सीजन की कमी से कितने लोगों की जान गई वो आंकड़ा इनके पास नहीं है।
सुधांशु अभी आपको वक्त मिलेगा, बीच में नहीं, क्रॉस टॉक नहीं होती है मेरे शो में।
और ये उस देश में NDA की सरकार ने ये काम किया है जिस देश के स्टैटिस्टिकल सिस्टम का सम्मान दशकों से पूरी दुनिया में रहा है।
हम्म नो डेटा गवर्नमेंट आप जो कह रहे हैं अनुपम, एक मिनट अब सुनिए ना, मेरा नाम संदीप है, सुधीर नहीं है।
और इसलिए रहा है सुधीर जी, इसलिए सम्मान रहा है क्योंकि सॉरी सॉरी
हाँ 2010 में बाकायदा एक रेजोल्यूशन संसद में पास हुआ था कि भाई जातिगत जनगणना होनी चाहिए।
2011 में आपने सोशियो इकोनॉमिक कास्ट Census भी किया, उसको सार्वजनिक क्यों नहीं किया?
जी जी, अभी सरकार उसको सप्रेस, अभी दस साल से किसकी सरकार है केंद्र में?
आपके आपके पास भी 2011 के बाद 12, 13 और आधा 14।
हम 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 तो हम तो दिन रात रूफ टॉप पे शोर कर रहे हैं कि आप जातिगत जनगणना करिए।
हम्म
अभी त्यागी जी ने स्टेटस को वाली बात कही ना Congress को लेकर, इस देश में अगर जनगणना में अनुसूचित जाति जनजातियों की गणना हो रही है तो उन्नीस सौ इक्यावन से हो रही है, Congress की सरकार कर रही है।
हम्म हम्म
हम तो आपको कह रहे हैं कि आप ओबीसी की गणना करिए, आप हर कम्युनिटीज की गणना करिए, आप हर कम्युनिटी में जो पिछड़ापन है वो चेक करिए, उसके बाद उस हिसाब से पॉलिसी बनाइए, उसको दूर करिए। सरकार को तो स्पष्ट एक लाइन में एक लाइन के जवाब है। आप इनसे ये जवाब लेके दिखा दीजिए मुझसे, त्यागी जी से चाहे भाजपा के प्रवक्ता से, कि जातिगत जनगणना होगी या नहीं होगी।
जी। नहीं नहीं, सुधांशु सुधांशु मित्तल से हम ये पूछते, सुधांशु, जब अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति की गणना हो सकती है, पिछड़ी जातियों की जनगणना क्यों ना हो?
तो अभी मना किसने करा है? आप जो प्रश्न पूछ रहे हैं तो उस समय पूछिए जिस समय ये होगा नहीं होगी।
कर कौन रहा है? हाँ, कौन कर रहा है?
नहीं नहीं, कमाल है। मेरा मेरा तो आपका देखिए क्या है, आप विषय को भटकाते हैं। यहाँ पे राजनीतिक चर्चा होने की विषय पे चर्चा नहीं करवाते हैं आप।
हाँ।
आप यहाँ पे वहाँ राजनीतिक भाषण दिलवाएंगे, ये कोई तरीका है चर्चा करने का क्या?
हाँ। हाँ।
भाई जनगणना के बारे में बात करिए, परिसीमन के बारे में बात करिए।
हाँ।
किसी के साहब भाजपा के सरकार के तो आंकड़े ही नहीं होते। अरे क्या बात करें भाई, बात जनगणना की हो रही है, जनगणना होगी या नहीं होगी?
तो आंकड़ा, जाति का आंकड़ा क्यों नहीं होना चाहिए, ये सवाल पूछा जा रहा है ना।
होगी, क्या होगा? सुनिए सुनिए, अरे भाई मैं बता रहा हूं ना, अब आपने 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 इनसे ये पूछा, इनसे आगे क्यों नहीं पूछा भाई?
हाँ,
2011 के बाद इन्होंने क्यों नहीं उस आंकड़े को सामने रखा? राहुल गांधी ने उसका खिलाफत करी थी।
आपके पास थे वो दस साल, आपने क्यों नहीं दिखाया?
आपके पास सारा श्रीमती इंदिरा गांधी।
मैं आपसे पूछूंगा ना, एडिटोरियल पॉलिसी आप थोड़ा तय करेंगे, सवाल तो मैं तय करूंगा मुझे क्या पूछने हैं।
सुनिए मेरी, अरे भाई मेरी मेरी आप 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 आपके आपके साथ भाई, तो मेरे को सुनना दीजिए ना, मेरे से सुनिए तो।
आप क्यों किसी आ रहे हैं सुधांशु भाई?
मैं आपसे पूछूं, आप जवाब ही नहीं दे रहे, आपके साथ दिक्कत क्या है?
2014 से वो आंकड़े आपके पास है, सार्वजनिक क्यों नहीं कर रहे आप, ये बताइए ना।
आप हाँ, आप क्योंकि क्योंकि वो मैं बताता हूं ना, पूछे, अरे मैं बता रहा हूं, सुनिए तो, क्यों नहीं कर रहे ना?
मेरी दिक्कतें छोड़िए, अपना सवाल का जवाब दीजिए ना। हाँ हाँ
ये Census नहीं करा इन्होंने, इन्होंने सर्वे करके उसको छोड़ दिया।
अच्छा,
इनकी लेबर मिनिस्ट्री ने करा था, आपको नहीं पता है।
हाँ
तो इसलिए विषय है कि इसको अगर कोई भी चीज देखिए, आज तक क्या हुआ है, 1931 में लास्ट Census हुआ था कास्ट का, उसी को एक्स्ट्रापोलेट, उसके बाद भारत का विभाजन भी हो गया, लेकिन उसी को एक्स्ट्रापोलेट करते करते चीजें चलती रही है।
जी,
अब विषय आ रहा है कि अब जो है जनगणना क्या होगी, उसमें क्या क्या होगा, सरकार तय कर।
तो मतलब आपका कहना यह है कि हमने मना नहीं किया।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP News आपको रखे आगे।